सो ओके बड़ी आज हम देखने जा रहे हैं classroom of the elite के सीजन थ्री के एपिसोड नंबर थर्टीन को। एंड ये एपिसोड सीजन थ्री का फाइनल एपिसोड होने वाला है। यानी हाँ इसी के साथ यहाँ पर classroom of the elite का सीजन थ्री होता है एंड। वेल, इस वाले एपिसोड का नाम है love is the best teacher. Episode की स्टार्टिंग होती है एक कैफे से, जहाँ पे हियोरी और अयानोकोजी एक साथ बैठे हुए हैं। जहाँ पर हियोरी अयानोकोजी के लिए एक नई बुक लेके आई है। हियोरी अयानोकोजी को बोलती है, मैं ये जानना चाहती हूँ कि तुम्हारे इस बुक को लेकर क्या थॉट्स हैं। अयानोकोजी उससे पूछता है, क्या तुमने ये वाली बुक पहले पढ़ रखी है? हियोरी कहती है, हाँ मैंने ये बुक पूरी पढ़ रखी है और अगर तुम इसे एक बार पूरा पढ़ लो तो इसको वापस लाइब्रेरी में रख देना। इसके बाद हियोरी कहती है, मुझे तुमसे कुछ पूछना है, रुएन की पर्सनैलिटी में जो इतना चेंज है वो क्या तुमने ही करा है? अयानोकोजी कहता है, आखिर तुम्हें ऐसा क्यों लग रहा है? योरी कहती है, मैं तो बस ऐसे ही तुक्के लगा रही हूँ। योरी की इस बात को सुनने के बाद अयानोकोजी उसे बहुत देर तक घूरता है। उसको ऐसा करते हुए देख के योरी उससे माफी मांग लेती है। योरी कहती है, अगर तुम मेरी इस बात से अपसेट हो गए हो तो प्लीज मुझे माफ कर दो। मुझे लगता है कि शायद तुम इस बारे में बात नहीं करना चाहते, क्योंकि मैं एक ऐसे दोस्त को नहीं खोना चाहती जो कि सेम मेरे जैसा ही इंटरेस्ट रखता है। वैसे अगर मैं इस बारे में बात नहीं करती तो मैं कोई प्रोग्रेस भी नहीं कर पाती। अयानोकोजी ये सुन के कहता है, कौन सी प्रोग्रेस? इस पर योरी थोड़ा सा हिचकिचाती है और कहती है, मैंने तो बस ऐसे ही कह दिया। फिर वो बताती है कि वो Class-D के प्रोग्रेस के बारे में बात करना चाह रही थी जो कि उन्होंने फाइनल एग्जाम में दिखाई थी। अयानोकोजी कहता है कि वो इस पार्ट को डिनाई नहीं कर सकता। इसके बाद योरी कहती है, अपने अपोनेंट को सडनली बीमार कर देना गलत बात है। अयानोकोजी कहता है कि अगर तुम्हें इतना सब कुछ पता था तो तुमने उसे रोका क्यों नहीं? योरी कहती है, क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि रुएन एक ऐसा बंदा है जो कि किसी की बात सुनेगा? इस पर अयानोकोजी कहता है, क्या तुम रुएन को मेरा एक मैसेज दे सकती हो? योरी कहती है, हाँ मैं बिल्कुल दे सकती हूँ। साथ ही में हमें कारुइजावा का सीन दिखाया जाता है जिसको एक मैसेज आ रखा है। उस मैसेज से हमें पता चलता है कि कारुइजावा को किसी ने मिलने के लिए बुला रखा है। तभी कारुइजावा कैफे में एंट्री लेती है और योरी कैफे से बाहर जा रही होती है। जिसके बाद कारुइजावा अयानोकोजी के पास आके कहती है, आखिर तुम्हें मुझसे चाहिए क्या? अयानोकोजी कहता है, पहले तुम सीट पे बैठो। कारुइजावा कहती है, अगर किसी ने हमको एक साथ बैठे हुए देख लिया तो हमारे बारे में अफवाहें उड़ने लग जाएंगी। अयानोकोजी यहाँ पर उसकी इस बात का रिप्लाई नहीं देता और उसे घूरता है। तभी यहाँ पर कारुइजावा अयानोकोजी के पास रखा हुआ एक कॉफी का कप नोटिस करती है और उससे कहती है, तुम अभी किसी के साथ थे क्या? अयानोकोजी कहता है, हाँ अभी कुछ समय पहले मेरे साथ योरी थी। कारुइजावा ये सुन के सरप्राइज हो जाती है। इसके बाद अयानोकोजी कहता है, हम दोनों की एक जैसी हॉबीज है इसलिए हम एक साथ मिलते रहते हैं। वैसे हम दोनों बातें भी बहुत करते हैं। कारुइजावा कहती है, तो तुम दोनों एक दूसरे को नाम से बुलाते हो और तुम्हारी सेम हॉबीज हैं। वैसे तुम्हें जिसके साथ भी दोस्ती करनी है तुम करो, लेकिन तुमने मुझे यहाँ पर क्यों बुलाया? अयानोकोजी बोलता है, मुझे माफ करना मैं भूल चुका हूँ। कारुइजावा कहती है, आखिर तुम ये क्या कह रहे हो? इस पर अयानोकोजी उससे बोलता है, जब मुझे दोबारा याद आएगा तब मैं तुम्हें फिर से बुला लूंगा। इसके बाद यहाँ से कारुइजावा भी चली जाती है। इसके बाद अगला सीन होता है बाथरूम का, जहाँ पे रुएन और हाशिमोटो एक साथ हैं। अब यहाँ पे ये एक साथ है, इसका मतलब यहाँ पे ये कुछ गलत काम नहीं कर रहे, तो जरा ध्यान से सुनना। रुएन हाशिमोटो को बोलता है, तुम्हारी बड़ी इंटरेस्टिंग हॉबी है बाथरूम में मिलना, क्यों, क्या बात है? मैंने सुना है कि तुम लोगों ने टेस्ट में बहुत अच्छा परफॉर्म किया, क्या मैं ऐसा मान के चलूं कि तुम अपने फुल पोटेंशियल पे दोबारा आ चुके हो? रुएन कहता है, ये तो बस मेरी मूड की बात है, अगर मेरा मूड बना तो मैं तुम्हें यहाँ पर पेल भी सकता हूँ, इसलिए कह रहा हूँ बाथरूम में मत बुलाया करो। इसके बाद हाशिमोटो कहता है, तो अब बताओ तुम आगे क्या करने वाले हो? रुएन कहता है, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि तुम दोगले बन के जीत जाओगे? इस पर हाशिमोटो कहता है, आखिर तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? तभी यहाँ पर क्लास बी का कंजाकी आ जाता है। हाशिमोटो बताता है कंजाकी को तुमसे मिलना था। रुएन कहता है अच्छा तो इस बात के बदले में मुझे क्लास बी के साथ कनेक्शन मिलेगा। क्या तुम्हें लगता है कि इस बात के लिए कंजाकी मानेगा? हाशिमोटो कहता है ये क्या इसका बाप भी मानेगा। तभी कंजाकी आगे आकर रुएन से कहता है तुम भरोसा करने के लायक तो नहीं हो, लेकिन तुम काम के जरूर हो। रुएन कहता है तो अब तुम मुझे बताने वाले हो कि तुम्हें बुरी तरह हार कर कैसा लगा। कंजाकी कहता है मैं तुम्हें एक बात बता दूं रुएन, तुम्हारी ये घटिया ट्रिक्स क्लास बी का कुछ भी नहीं उखाड़ सकती। रुएन कहता है अबे चुप बे चोमू, तू तो बस इचिनोसे का चमचा है, तू क्या ही कर लेगा। कंजाकी कहता है हाँ ये बात सच है कि मैं इचिनोसे के साथ हमेशा खड़ा रहता हूँ, लेकिन अगर इचिनोसे कुछ नहीं कर पाई तो तुम्हारे जैसे लीचड़ों से मैं डील करूंगा। बड़ी तो मुझे यहाँ पर लग रहा है कि भाई लड़ाई बाजने वाली है भाई, लेकिन इन लोगों की लड़ाई नहीं होती, धत तेरे की। वैसे हाँ जरूरी नहीं है कि हर लास्ट एपिसोड में रुएन पिटे। अगला सीन होता है अयानोकोजी का, जो बारिश में कहीं जा रहा होता है, लेकिन तभी उसको रुएन के ये दोनों पंटर लोग दिख जाते हैं। यहाँ पर इशिजाकी बोलता है मेरे पास एक बहुत तगड़ा प्लान है क्लास ए में जाने का, मैं तो कहता हूँ तुम्हें हमारी क्लास ज्वाइन कर लेनी चाहिए। इबुकी कहती है अबे तुम पागल वागल हो गए हो क्या? इशिजाकी कहता है तुम्हें नहीं लगता कि अच्छा रहेगा कि अयानोकोजी और रुएन एक साथ मिले? अगर ये दोनों एक साथ मिल गए तो सोचो ये दोनों कितने स्ट्रांग हो जाएंगे, यहाँ तक कि ये दोनों मिलकर इचिनोसे और सकायानागी को भी बीट कर देंगे। अयानोकोजी कहता है ये कोई बुरा आइडिया नहीं है। इशिजाकी इबुकी से कहता है देखा ना क्या मस्त प्लान है मेरा। इसके बाद अयानोकोजी कहता है लेकिन ऐसा होने नहीं वाला, तुम 20 मिलियन पॉइंट लाओगे कहाँ से, जो कि क्लास ट्रांसफर में लगते हैं। लेकिन मैं ये भी सोचता हूँ कि तुम लोगों को दुश्मन बना के ज्यादा अच्छा लग रहा है मेरे को। इबुकी कहती है तुम और रुएन दोनों ही बहुत अजीब हो। अयानोकोजी कहता है हाँ शायद तुम ठीक हो। अगले दिन में अयानोकोजी अपनी रूम के बिल्डिंग के पास पहुंच जाता है, जहां पर उसे इचिनोसे बारिश में भीगते हुए दिखाई देती है। इसके बाद अगले सीन में ये दोनों एक रूम में होते हैं। अयानोकोजी कहता है तुम अपने रूम में जा नहीं रही थी, इसलिए मैं तुम्हें अपने रूम में ले आया। इचिनोसे कहती है जब भी मैं अपने आप को वीक फील करती हूँ मुझे ऐसा लगता है कि तुम मेरे साथ हो। अयानोकोजी कहता है अगर तुम चाहती हो तो तुम मुझसे बात करके अपना दिमाग हल्का कर सकती हो। इचिनोसे कहती है नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकती, मैं आजकल तुम्हारे ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंड हो रही हूँ, ये अच्छी बात नहीं होगी कि मैं तुम्हें हमेशा अपनी अनकूल साइड दिखाऊं। अयानोकोजी कहता है इसका मतलब तुम मेरे ऊपर भरोसा नहीं करती। इचिनोसे कहती है नहीं ऐसा नहीं है, इनफैक्ट मैं तुम्हारे ऊपर बाकी लोगों से ज्यादा भरोसा करती हूँ। अयानोकोजी कहता है हमारी क्लास एनिमीज है तब भी। इचिनोसे कहती है मैं तुम्हें दुश्मन नहीं समझती और ना ही तुम मेरे दोस्त हो, लेकिन तब भी मैं तुम्हारे ऊपर भरोसा कर सकती हूँ। अगले सीन में अयानोकोजी इचिनोसे को कॉफी बना के देता है। देन इचिनोसे उससे कहती है उस दिन होरिकिता से बात करके मुझे ऐसा लगा कि होरिकिता कुछ ज्यादा ही मैच्योर हो चुकी है, और ये सेम थॉट इचिनोसे सकायानागी और रुएन के बारे में भी सोचती है। एंड वो ये भी कहती है कि बाकी क्लास के लीडर्स काफी ज्यादा स्ट्रांग होते जा रहे हैं, इसीलिए अब यहाँ पर इचिनोसे को ये डर लग रहा है कि कहीं वो इन सब की बराबरी कर पाएगी भी या नहीं कर पाएगी। और ये बोलते बोलते वो रोने भी लगती है। तभी अयानोकोजी उसके सामने आ जाता है और उसके गाल पे अपना हाथ रखता है। यहाँ पर इचिनोसे कहती है अयानोकोजी तुम सच में एक मिस्टीरियस पर्सन हो। अयानोकोजी कहता है इचिनोसे कैसा रहेगा अगर हम एक साल बाद ऐसे ही मिले तो? बस हम दोनों और कोई नहीं। मुझसे ये प्रॉमिस करो कि तुम बिना हेजिटेशन के थर्ड ईयर में जाओगी और मुझसे मिलोगी। इचिनोसे अभी भी यहाँ पर कुछ ना कुछ सोच रही होती है। तभी अयानोकोजी उसकी बात काटते हुए कहता है मुझे किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं तुमसे ये प्रॉमिस करता हूँ कि मैं उस दिन तुम्हें ये बात कहूंगा।
जो मुझे तुम्हें आज कहनी थी। इचिनोसे आयानोकोजी को प्रॉमिस करती है कि वो अगले साल थर्ड ईयर में जाएगी और क्लास ए को एम भी करेगी। आयानोकोजी मनी मन सोचता है फ्यूचर में क्या होने वाला है ये चीज़ अब देखने लायक होगी। अगले सीन में आयानोकोजी एक जगह पर होता है और वो कहता है ये जगह तो बड़ी जानी पहचानी सी लग रही है। पीछे से रोहन आगे उससे कहता है ये सब बातें छोड़ो और ये देखो योरी ने क्या मैसेज भेजा है। और इस मैसेज में क्या लिखा होता है बडीज, ये हमें दिखाई नहीं जाता। आयानोकोजी कहता है उसमें जो लिखा है उसका मतलब वही है। रोहन आयानोकोजी को कहता है तुमने मुझसे कहा था कि मैं बेटर कर सकता था। आयानोकोजी कहता है सुनो, अगर तुम स्कूल से निकल जाते तो मैं अकेला पड़ जाता। रोहन कहता है तुम सगाई नागी से हार गए और तुम बड़ी बड़ी बातें कर रहे हो। आयानोकोजी कहता है हाँ ये बात सच है कि मैं सगाई नागी से हार गया और एज अ कमांडर मैं कोई एक्सक्यूज भी नहीं बना सकता। अब रुएन यहाँ पर गुस्से में आगे बढ़ते हुए कहता है क्या तुमने मुझे बेवकूफ़ समझ रखा है? तुमने मुझको पहले ही हरा रखा है और मैं इस बात पर यकीन नहीं कर सकता कि तुम सगाई नागी से वीक हो। क्या मैं ये समझूं कि तुम उससे लड़ना ही नहीं चाहते थे, या फिर मैं ऐसा समझूं कि चीजें तुम्हारे कंट्रोल में नहीं थी? आयानोकोजी कहता है तो अब तुम क्या करने वाले हो रुएन? रुएन कहता है मैं इस छोटे से ब्रेक को और ज़्यादा इंजॉय करना चाहता हूँ और जब मैं इससे थक जाऊंगा तब मैं सगाई नागी और इचिनोसे को तबाह करने जाऊंगा और अगर कोई ऐसा बंदा जो तुम्हें स्कूल से बाहर निकलवाएगा वो मैं होऊंगा। ये बोलते बोलते रुएन उसके ऊपर अटैक भी कर देता है, जिसको ऑब्वियसली यहाँ पर आयानोकोजी आराम से टॉस कर लेता है। इसके बाद वो कहता है ये बुरा नहीं था। रुएन भी हंस के कहता है ये तो बस एक सरप्राइज अटैक था। आयानोकोजी रुएन को एडवाइस देते हुए कहता है तुम्हारे अंदर पोटेंशियल है, मैं चाहता हूँ कि तुम खुद को टाइम दो और ग्रो करो। रुएन कहता है तुम कब से मेरे मास्टर बन गए? आयानोकोजी बोल इस पर आयानोकोजी बोलता है जो तुमने क्लास बी के साथ करा, अगर किसी के पास इस बात का सबूत हुआ तो वो तुम्हारी ऐसी की तैसी कर देगा और अगर तुम आगे से ऐसी घटिया चालें चलते रहे तो तुम मेरे साथ रीमैच भी नहीं कर पाओगे, इसीलिए अभी से ही ये फालतू की चीजें करना बंद कर दो। रोहन वहां से जाते हुए कहता है चलो अभी के लिए मैं तुम्हारी ये फालतू सी एडवाइस ले लेता हूँ, लेकिन तुम याद रखना मैं तुम्हें भी एक दिन क्रश कर दूंगा। इसके बाद अगला सीन एक कैफे का होता है। यहाँ पर चार लड़कियां बैठी हुई है जिसमें से दो साइड कैरेक्टर है। यहाँ पर इस लड़की के बारे में बातचीत हो रही थी और बात में ये हो रहा था कि क्या ये लड़की ईके को डेट कर रही है, जिस पर ये लड़की साफ साफ मना कर देती है। साटो यहाँ पर इसके मैटर में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व हो रही है एंड कारुइजावा यहाँ पर बैठी हुई अपने फोन के भुंड में घुसी हुई है। बाकी तीनों लड़कियां यहाँ पर बकवास कर ही रही होती है कि तभी यहाँ पर कारुइजावा कहती है अच्छा मैं चलती हूँ। कारुइजावा के यहाँ से चले जाने के बाद ये वाली लड़की साटो से पूछती है क्या आयानोकोजी के साथ तुम्हारी सेटिंग वेटिंग हुई? साटो यहाँ पर बहुत ज्यादा एम्बेरस होकर कहती है तुम्हें ये बात सीक्रेट रखनी होगी, उसने मुझे रिजेक्ट कर दिया। अब यहाँ पर ये लड़कियां चिल्लाते हुए कहती है क्या वो ऐसा कैसे कर सकता है, क्या वो थोड़ा घिसका हुआ है? साटो उन दोनों से कहती है शायद आयानोकोजी कारुइजावा को पसंद करता है एंड मैं श्योर हूँ कि कारुइजावा भी आयानोकोजी को पसंद करती है, इसीलिए मैं कोशिश करती हूँ कि आयानोकोजी के बारे में मैं जो कुछ भी सोचती हूँ सब भूल जाऊँ। साटो यहाँ पर इस लड़की से आयानोकोजी की तारीफें कर रही होती है, लेकिन ये वाली लड़की बहुत ज्यादा फोकस होकर कुछ सोच रही होती है। अगले सीन में आयानोकोजी और सुकिशिरो एक अलग ही जगह पर होते हैं। सुकिशिरो आयानोकोजी से कहता है इस समर हॉलीडे को अपना आखिरी समर हॉलीडे समझना, क्योंकि इसके बाद तो तुम्हें अपने पप्पा के पास जाना है। आयानोकोजी कहता है मुझे ये स्कूल पसंद है। इस पर सुकिशिरो कहता है अगर ऐसी बात है तो तुम्हारी आगे की स्कूल लाइफ बहुत ज्यादा मुश्किल भरी होने वाली है, या फिर चलो एक काम करते हैं, हम एक गेम खेलें, मैं व्हाइट रूम से एक ऐसे बंदे को बुलाऊंगा जो इस स्कूल में एडमिशन लेगा। और अगर तुमने अप्रैल से पहले ये बात पता कर ली कि वो बंदा कौन है तो मैं खुद अपने आप ही इस वाले स्कूल को छोड़ के चला जाऊंगा। और हाँ, खाली तुम ही व्हाइट रूम के एक एक्सीलेंट एग्जाम्पल नहीं हो, वो लड़का भी एक एक्सीलेंट एग्जाम्पल है। आयानोकोजी सुगिशिरो से कहता है, मैं तुम्हारी सारी बातें समझ गया, लेकिन एक बात तुम भी ध्यान में रखना, व्हाइट रूम का सबसे बेस्ट स्टूडेंट मैं ही हूँ। ये दोनों बातें कर ही रहे होते हैं, तभी यहाँ पर ये लड़की आ जाती है और वो छुप कर आयानोकोजी की बातें सुनने ही वाली होती है। तभी आयानोकोजी उसको पकड़ लेता है एंड वो कहता है, तुम्हें क्या काम है मात्सुशिता? मात्सुशिता कहती है, तुम आखिर डायरेक्टर से क्या बात कर रहे थे? आयानोकोजी कहता है, स्कूल का ये वाला एरिया रेनोवेट होने वाला है, इसलिए डायरेक्टर साहब मुझसे पूछ रहे थे मेरे ओपिनियन के बारे में। अगले सीन में ये दोनों एक अलग ही जगह पर बैठे होते हैं। मात्सुशिता कहती है, फाइनल एग्जाम में जो फ्लैश अरिथमेटिक का एग्जाम हो रहा था उसमें जो तुमने मुझे आंसर बताया था वो बिल्कुल ही सही था। आयानोकोजी कहता है, हाँ उस सब्जेक्ट में मैं अच्छा हूँ इसीलिए। इसके बाद वो लड़की बताती है कि उसने आयानोकोजी और हिरातो को बात करते हुए देख लिया था। इसके बाद वो आयानोकोजी को बोलती है, तुम कुछ ज़्यादा ही अच्छे हो अकेडमिक्स और स्पोर्ट्स में। आयानोकोजी कहता है, मैं जानबूझ के अपने आप को पीछे रखता हूँ ताकि मैं बहुत ज़्यादा अलग ना दिखूँ भीड़ से। मात्सुशिता कहती है, अगर ऐसी बात है तो मैं चाहती हूँ कि तुम क्लास में और भी ज़्यादा कंट्रीब्यूट करो अपना, क्योंकि मैं क्लास ए में जाना चाहती हूँ। आयानोकोजी बोलता है, मैं ऐसा करने की सोच रहा था, लेकिन तब भी मुझसे कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना। वैसे भी मैंने जो अभी तक करा है वो बस मेरा 70 से 80% ही है। इसके बाद वो आयानोकोजी से एक और क्वेश्चन पूछती है, कारुइजावा को तुम्हारे बारे में सब कुछ पता है, क्या वो इसलिए क्योंकि वो तुम्हारे लिए स्पेशल है? आयानोकोजी कहता है, नहीं ऐसी कोई भी बात नहीं है। जिस पर मात्सुशिता कहती है, तो फिर तुम दोनों के बीच में आखिर क्या रिलेशन है? अगले सीन में आयानोकोजी अपने कमरे में बैठा होता है एंड तभी उसको होरिकिता का कॉल आता है। होरिकिता उससे डायरेक्ट कहती है, अब समय आ चुका है कि हम क्लास ए के लिए एम करें, लेकिन आयानोकोजी इस बात पर मना कर देता है। आयानोकोजी ऐसा इसलिए कहता है क्योंकि अभी भी फर्स्ट ईयर में उसके लेवल का कोई भी नहीं है, इसीलिए वो अभी ज्यादा अपने पोटेंशियल को शो नहीं करना चाहता। होरिकिता कहती है, अगर ऐसी बात है तो मैं तुम्हें टेस्ट करती हूँ। होरिकिता कहती है, चलो एक काम करते हैं, हम एक रिटन टेस्ट एग्जाम रखते हैं सेकंड ईयर में। आयानोकोजी कहता है, चलो ठीक है कर लो, लेकिन अगर मैं जीता तो तुम्हें स्टूडेंट काउंसिल को ज्वाइन करना होगा। आगे तुम ऐसे क्यों बात कर रहे हो? आयानोकोजी कहता है, वो मैं तुम्हें तब बताऊंगा जब मैं हारूंगा। होरिकिता कहती है, अगर मैं जीती तो तुम्हें अपने पूरे पोटेंशियल के साथ काम करना होगा। आयानोकोजी कहता है, अगर ऐसा है तो ठीक है। इसके बाद अगले सीन में आयानोकोजी के रूम में कारुइजावा आ रखी है और वो आती है आयानोकोजी से कहती है, तो फाइनली तुम्हें याद आ गया कि आखिर तुम्हें मुझसे कहना क्या था। आयानोकोजी कहता है, तुम्हें इतनी जल्दी भी क्या है? जिस पर कारुइजावा कहती है, 7 बजे मेरा मेरे दोस्तों के साथ डिनर का प्लान है। आयानोकोजी कहता है, मात्सुशिता को ऐसा लग रहा है कि हम दोनों रिलेशनशिप में है एंड उसको मेरी एबिलिटीज के बारे में भी पता चल चुका है। वो उस टाइप की पर्सन है जो अपनी एबिलिटीज को छुपाती है बिल्कुल मेरी तरह। कारुइजावा बोलती है, जरा एक सेकंड रुको, तुम आखिर कहना क्या चाहते हो, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। कारुइजावा कहती है, अगर ऐसे ही रूमर्स फैलते रहे तो ये मेरे फ्यूचर को इम्पैक्ट कर सकती है। वैसे अगर तुम अभी रिलेशनशिप में जाने का सोच रहे हो तो बहुत कम ही लोग होंगे जो तुम्हें अप्रोच करेंगे। वैसे मैंने भी हिराता के साथ ब्रेकअप कर लिया है और मैं एक नया बॉयफ्रेंड ढूंढ रही हूँ। वैसे भी तुम हियोरी के कुछ ज्यादा ही क्लोज हो रहे हो। और ये कह के कारुइजावा रूम के बाहर जाने लगती है, लेकिन आयानोकोजी उसका हाथ पकड़ लेता है और उसका फर्स्ट नेम बोलता है और वो उससे कहता है, अगर तुम्हें ये चीज़ पसंद नहीं तो तुम इसे इग्नोर करो। एंड यहाँ पर फाइनली आयनोकोजी उसे डेट के लिए अप्रोच करता है। कारिजावा कहती है, लेकिन तुम तो योरी को पसंद करते हो ना? आयनोकोजी कहता है, मैं तो बस टेस्ट कर रहा था कि तुम इस चीज से जेलस होती भी हो या नहीं, एंड ऐसा करके मैं तुम्हें किसी और की गर्लफ्रेंड बनने से रोक रहा था। कारिजावा कहती है, तो इसका मतलब ये हुआ कि तुम मुझे पसंद करते हो। हाँ, मुझे के कारुइजावा पसंद है। और यहाँ पर कारुइजावा आयनोकोजी का डेट प्लान मान लेती है, यानी हाँ कारुइजावा उसे डेट करने के लिए रेडी है। आयनोकोजी उससे कहता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि तुम मुझे पसंद करती हो। कारुइजावा कहती है, क्या तुम चाहते हो कि मैं ये बात बोलूं? आयनोकोजी कहता है, हाँ ऑब्वियसली मैं चाहता हूँ कि तुम बोलो। कारुइजावा भी अब यहाँ पर बोल देती है कि वो आयनोकोजी को बहुत पहले से ही पसंद करती है। एंड यहाँ पर आयनोकोजी भी उसको हग कर लेता है, जो कि बड़ा ही अनएक्सपेक्टेड था मेरे लिए। इसके बाद कारुइजावा उससे कहती है, तुम मुझे ये मत बोलना कि मैं तुम्हें किस करने वाला हूँ। आयनोकोजी कहता है, अभी नहीं, अभी के लिए बस इतना ही काफी है। लेकिन लास्ट में आयनोकोजी एक और बात कहता है, वो कहता है ये रिलेशनशिप कारुइजावा की ग्रोथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ वो खुद भी कारुइजावा के थ्रू लव को सीख रहा है, क्योंकि वो ऐसी चीजें व्हाइट रूम में नहीं सीख सकता। लास्ट में आयनोकोजी कहता है वो अभी स्माइल कर रहा है, वो भी किसी ऐसे के साथ जो उसके लिए बहुत ज्यादा खास है। सो what is, यहाँ पर आयनोकोजी को तो उसकी गर्लफ्रेंड मिल गई, तुम अपना अपना देख लो। अगर तुम्हें नहीं भी देखना तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन तुम्हें ये वाली प्लेलिस्ट जरूर देखनी है मुस्को टेंसेई की। ये एक बहुत कमाल का anime है जो कि बहुत फनी है, वो भी एडवेंचर के साथ। तो हाँ, इसको एक बार जरूर देखना। फिर अब बहुत सारे नए नए anime शुरू होने वाले हैं, तो मैं तुम्हें मिलता हूँ उन वाली वीडियोस में।